हे नमस्कार दोस्तों, तो फाइनली मेरे पास आ चुका है OnePlus 11R, जिसको मैंने Amazon के ऊपर से प्री ऑर्डर करा था। मुझे यार ये कल डिलीवर हुआ है, कल से इसको मैं यूज कर रहा हूं ताकि आपको बता पाऊं इसी Flasgship KILLER के बारे में कि oneplus क्या फाइनली वापस आ चुका है। अब इसकी इनिशियल प्राइसिंग चालीस हजार रुपए रखी गई है। प्री ऑर्डर में एक हजार की छूट मिल रही थी, तो उसके साथ मुझे ये थर्टी नाइन थाउजेंड का पड़ा है। ये एट और वन ट्वेंटी एट जीबी वाला बेस वेरिएंट मिलता है। क्विक अनबॉक्सिंग की बात कर ली जाए तो इस तरीके का बॉक्स है, 11R लिखा हुआ मिलेगा, नीचे oneplus है, साइड में भी 11R लिखा हुआ है। जल्दी खोले, ऊपर एक पर्चा है, पर्चे के अंदर कुछ सारे काफी सारे पेपर वर्क्स मिल जाते हैं, स्टिकर्स मिल जाता है, रेड केबल क्लब का कार्ड मिल जाएगा, आपको एक सिम इजेक्टर पिन का भी कार्ड मिलता है। <laughs> वाह। उसी के अलावा आपको एक ब्लैक कलर का टीपीयू केस इसके अंदर मिल जाता है। नीचे हमारा रखा हुआ है फोन, रखते हैं साइड में। ओहो, हंड्रेड what का बड़ा सा सुपर वूक वाला चार्जर भी इसी के साथ मिल जाएगा एंड इनकी रेड कलर वाली या टाइप सी चार्जिंग केबल भी मिलती है। अब भाई ये चालीस हजार का oneplus का Flasgship KILLER फोन, जो कि बैक से यार ये ब्लैक वाला वेरिएंट तो बहुत ही स्लिपरी टाइप का लगता है, लेकिन वहीं से आपको प्रीमियम फील भी देता है। और बैक से दिखने में OnePlus 11R जैसा डिट्टो एकदम भाता है, बस थोड़ी थोड़ी बस थोड़ी इधर उधर चेंजेस आपको मिलेंगे। सबसे पहले देखो बिल्ड और डिजाइन की बात कर लीजिए, बैक में यहाँ पे आपको ग्लास दिया जाता है। अब इसमें कौन सा ग्लास यूज करा है, कौन सी प्रोटेक्शन यूज करी है, कहीं इन्फो मुझे यार ऑफिशियली पता नहीं चल रही है। कहीं पे लिखा हुआ है गोरिल्ला ग्लास फाइव है, कहीं मैं बता रहे हैं कोई ड्रैगन टेल ग्लास है। तो ये चीज यार यहाँ पे मुझे लगता है oneplus को क्लियर करनी चाहिए थी, वो चीज क्लियर नहीं हुई है। मिडिल फ्रेम इसका आपको यार प्लास्टिक वाला ही मिलता है, लेकिन कर्व्ड एजेस के साथ आता है, तो इन हैंड फील काफी बेहतरीन आपको मिल जाती है। हाथ में पकड़ने में वेट बैलेंस, वेट डिस्ट्रीब्यूशन भी अच्छा करा गया है। एंड हाँ, प्रीमियम फील आपको जरूर से देगा कि हाँ आपने चालीस हजार रुपए खर्च करे हैं इसके अंदर। अब बैक से ये मॉड्यूल आपको कितना पसंद आता है ये तो भाई आपके ऊपर है। मुझे ऐसा कुछ खास यहाँ पे वो मतलब फील नहीं दिया ऐसे कि हाँ बहुत अच्छा वाला देख के एकदम लुक वाइज बहुत ज्यादा मजा आ जाए। बैक से आपको मैट फिनिश ये वाला ब्लैक वाला मिलता है, कोई भी स्क्रैचेस वगैरह इसके अंदर नहीं आएंगे, तो वो भी मुझे काफी बेहतरीन लगा है। अलर्ट स्लाइडर भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा और वो भी काफी अच्छे से लगता है या वर्क करता हुआ भी आपको मिलता है। अब फ्लैगशिप फोन है, three point five M M jack नहीं मिलेगा, एसडी कार्ड स्लॉट आपको नहीं मिलेगा। लेकिन यार आजकल ये क्या है, आईआर ब्लास्टर कैसे देने लग रहे हैं यार, ये मुझे समझ नहीं आता। एकदम बीच में आईआर ब्लास्टर भी आपको इसके अंदर मिल जाता है। बाकी यूट्यूब का प्रोडक्ट टैग वाला प्रोग्राम भी चल रहा है, तो अगर आपको कोई भी बैग का आइकन मिल रहा है सिंपली उस पर क्लिक करो। आज के वीडियो में जितने भी प्रोडक्ट बताए हैं डायरेक्टली आप वहीं से बाय कर सकते हो, लिंक्स वगैरह का झंझट खत्म हो चुका है। बाकी इसके अंदर आपको डुअल स्टूडियो स्पीकर भी मिल जाता है, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी मिल जाएगा, लाउड है, क्लियर निकल के आती है, बेस ही ठीक ठाक सा म्यूजिक लगता है। वरना 11 का यार जो म्यूजिक सिस्टम है बहुत ही बेहतरीन नेक्स्ट लेवल वाला ट्यून्ड है। इसके कंपैरिजन में ये थोड़ा हल्का फुल्का सा मुझे लगा। हैप्टिक्स वगैरह भी इसके अंदर ठीक ठाक से मिल जाते हैं। इंप्लीमेंटेशन ये है कि अच्छा यहाँ पे करा हुआ है। एंड इसके अंदर नाइन फाइव जी के बैंड मिल जाते हैं। फाइव जी भी टेस्ट करा है मेरे एरिया में, जितनी यार स्पीड आती है इसके अंदर भी बहुत ईजिली आ रही है। फाइव जी के नेटवर्क वगैरह भी कंसिस्टेंट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। फोर जी प्लस वगैरह का भी सपोर्ट यहाँ पे मिल जाता है, तो कनेक्टिविटी अच्छी है। वाईफाई सिक्स का भी सपोर्ट इसके अंदर आपको प्राप्त हो जाता है। कोई भी आईपी रेटिंग या वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट यहाँ पे हाँ एज यूजुअल नहीं मिलेगा। लेकिन जो करारी वाली मस्त चीज है ना डिस्प्ले, भाई मैं कहूंगा बहुत ही सही यूज करेगी। अब देखो यहाँ पे यार 1.5 के रेजोल्यूशन वाली है, ना ही 2K है ना ही फुल एचडी है, उससे थोड़ा सा प्लस पॉइंट में आपको ये मिलती है। तो डिस्प्ले की शार्पनेस बहुत ही सही आपको मिलेगी। डिस्प्ले देखो कर्व्ड साइड में है, हल्का सा कर्व्ड आपको मिलेगी। बड़ी डिस्प्ले है, यहाँ पे आपको 6.7 इंच की मिलती है, 120 हर्ट्ज वाली है और oneplus को फ्लूइड एमोलेड बुलाता है क्योंकि ये वेरिएबल रिफ्रेश रेट है, 40 से 120 हर्ट्ज के बीच में अपने हिसाब से ये चेंज हो सकता है। अब डिस्प्ले क्वालिटी वाइज मैं कहूँगा कलर्स वगैरह काफी बेहतरीन निकल के आते हैं, डीप ब्लैक भी आपको काफी अच्छे इसके अंदर मिल जाएंगे, एच डी आर टेन का सपोर्ट भी आपको इसके अंदर मिलता है, व्यूइंग एंगल भी अच्छे हैं, तो यार डिस्प्ले क्वालिटी दिखने में काफी मजेदार लगती है। हाँ, डॉल्बी विजन का इसके अंदर सपोर्ट नहीं मिलेगा और 1450 निट्स की इसके अंदर पीक ब्राइटनेस है, आउटडोर विजिबिलिटी में कोई भी लफड़ा नहीं होता है, डायरेक्ट सनलाइट में भी बहुत ही इजीली विजिबल हो जाती है। इवन बेजल्स वगैरह भी देखो बहुत ही पतले हैं और कर्व डिस्प्ले के साथ बेजल्स इतने पतले होना एक अच्छा अनुभव आपको प्राप्त कराती है कि वह हाँ एक अच्छा आप पैसे दिए हुए हैं, फ्लैगशिप वाला फोन आप यूज कर रहे हो, वो तरीके का पूरा एक्सपीरियंस आपको इसके अंदर मिल जाएगा। लेकिन यही चीज है, डिस्प्ले प्रोटेक्शन कौन सी यूज करी गई है, कोई बोला है ड्रैगन टेल, कोई बोला है गोरिल्ला ग्लास, इसकी इन्फो बिल्कुल भी क्लियर नहीं है, तो संभाल के टेम्पर्ड ग्लास वगैरह लगा के आप इसको आराम से यूज करिए। बाकी इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, क्विकली वर्क करता है, अच्छे से अनलॉक हो जाता है। बाकी अगर बात रही यार परफॉर्मेंस की, तो स्नैपड्रैगन का एट प्लस जेन वन वाला प्रोसेसर हमको इसके अंदर देखने को मिलता है। अब ये प्रोसेसर भी बहुत ही दमदार है। एंटुतु स्कोर देख लो, गीकबेंच स्कोर देख लो, स्कोर वगैरह अच्छे निकल के आते हैं। सीपीयू थ्रॉटलिंग में पता नहीं स्कोर बहुत ज्यादा टॉप ऑफ द लाइन वाले नहीं निकल के आते, डिसेंट से स्कोर सीपीयू थ्रॉटलिंग में मिलेंगे। लेकिन यार ये तो सिंथेटिक हो गया। ऑन पेपर का क्या कहना है, ऑन पेपर का कहना है कि बिल्कुल मक्खन चलना है भाई, डे टू डे यूज में कहीं भी आपको ये अटकता हुआ लटकता हुआ नहीं मिलेगा। ऐप ओपनिंग बहुत फास्ट हो जाती है, बहुत ही क्विकली ऐप के बिटवीन में स्विचिंग कर लो। वन ट्वेंटी हर्ट्ज काफी स्मूथ देखने को मिलता है, लेकिन हाँ कुछ कुछ जगह वन ट्वेंटी हर्ट्ज जैसे यूट्यूब वगैरह में वर्क नहीं करता है, वो थोड़ी सी एक इसके अंदर बग प्राप्ति आपको होगी। लेकिन उसके अलावा day to day task, editing करना हो, हैवी चीजें करनी हो, बहुत ही मक्खन तरीके से एकदम आराम से करा देगा भाई, बिना किसी दिक्कत के। ये स्मूथनेस जरूर से आपको इसके अंदर प्राप्त हो जाएगी। और अगर इसके अंदर आप गेमिंग करना चाहोगे तो एक्सट्रीम सेटिंग के अंदर गेमिंग पर आओगे, नाइंटी एफ पी एस का सपोर्ट नहीं मिलता है। गेमिंग भी अच्छी तरीके से सिक्सटी एफ पी एस में ये टिक के आपको दे देगा। लॉन्ग टर्म की भी गेमिंग करोगे तो बहुत ही अच्छी हो जाती है, कोई यहाँ पे आपको ज्यादा इशू नहीं आता है या थ्रॉटलिंग का कोई ज्यादा इशू गेमिंग के दौरान मुझे बिल्कुल भी प्राप्त नहीं हुआ। लेकिन हाँ, अब ये प्रोसेसर है भारी वाला है तो थोड़ा बहुत वार्म आपको फील होने लगेगा, चाहे वो फ्रंट ग्लास में हो या हल्का फुल्का बैक में हो, वो हल्का फुल्का आपको वार्म होने लगता है अगर आप ज्यादा एक घंटा डेढ़ घंटा गेमिंग लगातार टिक के कर लो। बाकी उसके अलावा आपको कोई भी दिक्कत ये नहीं देगा। लेकिन जब बात रहती है सॉफ्टवेयर की, अब देखो वही कलर ओएस के ऊपर OxygenOS की आपको लॉन्चर चढ़ा के इसके अंदर दिया हुआ है। अब Android 13 out of the box मिल जाता है, तीन साल की इसके अंदर आपको एंड्रॉइड की अपडेट मिलेगी और चार साल की सिक्योरिटी पैचेस की अपडेट मिलेगी। अब ये मैं कह सकता हूं कलर ओएस का क्लीन वर्जन है, मतलब इसके अंदर कोई भी एड्स वगैरह आपको नहीं मिलेंगे। ब्लोटवेयर दो तीन दे दिए गए एकदम। मैंने देखा कि यार इसके अंदर इंटरनेट वाला वो मतलब इनका ब्राउजर भी आ चुका है, मतलब देख रहे हो ना प्रभाव पड़ रहा है कलर ओएस का, तो थोड़े बहुत ब्लोटवेयर है जिनको आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते, वो चीज जरूर से मैं कहूंगा देखने को मिलेगी। बहुत सारे लोगों ने ये हाईलाइट नहीं किया, तो ऐसे एक्सक्लूसिव चीजों के लिए सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर भी करो वीडियो को। अब देखो कलर ओएस या मैं कहूँ OxygenOS से नई वाली से कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके अंदर बग्स वगैरह की प्राप्ति आपको जरूर आए दिन होती रहेगी। लुक वाइज तो ये अच्छा मिलता है, फीचर वाइज तो बहुत ही अच्छा आपको मिल जाएगा, लेकिन कुछ चीजें हैं ना, जैसे देखो अब यहाँ पे ये है सर्च बार, इससे ऊपर नहीं जाएगा अगर इसके ऊपर से स्वाइप करूंगा। नोटिफिकेशन ड्रॉअर में आ गया, नोटिफिकेशन ड्रॉअर से अगर मैं नीचे कहूं बैक नहीं आएगा, ये आपको थोड़ी दिक्कत मिलती है। लॉक स्क्रीन के अंदर कभी कभी यार कॉल का नोटिफिकेशन नहीं दिखाता है, ये थोड़ी बहुत दिक्कत आपको नोटिफिकेशन वगैरह की इसके अंदर मिलती है।
जो थोड़ी सी इरिटेटिंग टाइप की लगती है, जिसको ईजिली सॉल्व किया जा सकता है। बाकी उसके अलावा I don't think कि बहुत ज्यादा कोई मेजर दिक्कत आपको आएगी, यूज करने में अच्छा है, लेकिन वो OxygenOS वाला अगर आपको एक्सपीरियंस टाइप वाला वो चीज चाहिए थी ना, वो नहीं। और सेम ही अभी आपको इसके अंदर गूगल डायलर वाली आंटी जी भी मिल जाएंगी। कॉल रिकॉर्डिंग दौरान जो आपको बोल देंगे कि कॉल रिकॉर्डिंग शुरू हो चुकी है, वो इसके अंदर से अभी तक गायब नहीं हुआ है। और वही बात रही बैटरी की, फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी मिल जाती है। थोड़ा और टेस्ट करता हूँ, उसके बाद आपको इसके बारे में और बेहतरीन तरीके से बता पाऊंगा। लेकिन हंड्रेड what की चार्जिंग मिलती है, ट्वेंटी नाइन मिनट लगता है इसको फुल चार्ज होने में जीरो से हंड्रेड। लेकिन इन दी एंड जब बात आती है कैमरास की, भाई देखो इसमें और 11R और 11 में दोनों में सेम मेन कैमरा सेंसर को यूज करा गया है 50 मेगापिक्सल का, सोनी का I am x eight ninety जो ओ I S के साथ आता है। लेकिन इसके अंदर यार कटौती कर दी जाती है जो अदर सेंसर है, यानी 8 मेगापिक्सल का इसके अंदर अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। आप देखो मेन कैमरा सेंसर से अगर वीडियो रिकॉर्डिंग दिखाऊं फोर के सिक्सटी एफ एस में अच्छी मिलती है, स्टेबल भी कुछ हद तक आपको देखने को मिलेगी, लेकिन कलर्स वगैरह काफी बेहतरीन निकल के आते हैं। फोर के थर्टी एफ एस में और ज्यादा स्टेबल वीडियो निकल के आती है फ्रंट में, लेकिन आई में लिमिटेड है टेन एटी पर मुझे मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आती है यार। लेकिन जब बात आती है मेन कैमरा सेंसर से फोटोज वगैरह की, भाई भाई साहब बहुत सही फोटो निकल के आती है। मतलब डिटेल्स वगैरह आपको ऑन पॉइंट देखने को मिलेगी, कलर्स बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं, पोर्ट्रेट मोड का एज डिटेक्शन, या मैं कहूँ एज जब वो आपको यार सेपरेशन करता है ना पोर्ट्रेट मोड में, बहुत ही सही यहाँ पे करता है। कलर्स वगैरह को काफी अच्छी तरीके से एडजस्ट करता है दिखने में, चाहे इंडोर ले लो, लो लाइट ले लो, आउटडोर लाइटिंग ले लो, यार फोटोज वगैरह बहुत ही सही बेहतरीन एकदम निकल के आती है, जिनको आप देख के कहो यार अच्छी खासी फोटो है, मजा आ गया यार देख के। और इसके अंदर पोर्ट्रेट मोड में यार मैंने देखा है कि फेस को अलग से एकदम व्हाइटिश कर देता है, वो वाली ट्यून इसके काफी कम रखी गई है, 11 में ज्यादा थी, तो ये चीज आई थिंक कैमरा की ट्यूनिंग बहुत ही बेहतरीन निकल के आती है। लेकिन निराशा जरूर से आपको आएगी जब आप 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड देखोगे, जो कुछ खास डिटेल वगैरह नहीं निकाल पाता है, बिल्कुल ही डिसेंट सा एवरेज सा आपको ये चालीस हजार रुपए वाले फोन में मिलेगा। बाकी 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा यहाँ पर भी मैं कहूंगा यार बहुत ही बेहतरीन वाला काम करा गया है। आप देखो एज डिटेक्शन देख लो, कलर्स वगैरह देख लो, यहाँ पे आप पोर्ट्रेट मोड के शॉट देख लो, इवन कई जगह पे मेरे चश्मे को भी बहुत ही अच्छे से इसने डिटेक्ट किया हुआ है, उसको ब्लर नहीं किया, बैकग्राउंड सेपरेशन अच्छा मिलता है, इंडोर के अंदर यार डिटेल्स वगैरह भी काफी सही निकल के आती है। एच डी आर कभी कभी थोड़ा सा ओवर पावर कर देता है, लेकिन ओवरऑल दिखने में फोटोज वगैरह काफी अच्छी मैं कहूंगा यहाँ पे निकल के आती है। कैमराज मेन और फ्रंट सेल्फी कैमरा ना अच्छे हैं इसके अंदर। और ओवरऑल OnePlus की ब्रांड वैल्यू भी लगा लो तो आपको यार चालीस हजार रुपए के अंदर एक बहुत ही बेहतरीन मेरे हिसाब से डील मिल जाती है। मतलब बिना किसी झंझट के रिकमेंड करने वाला फोन आपको मैं कहूंगा फाइनली OnePlus की तरफ से आ चुका है। क्योंकि यार इसमें देखो OxygenOS में भी ज्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ ब्लोटवेयर वगैरह आ रहे हैं धीरे धीरे, वो चीज को देखना पड़ेगा कि कितने और आते हैं, कितने रहते हैं या कितने जाते हैं। बाकी अपडेट्स वगैरह किस तरीके से रहता है, कितना ये पुश करते हैं, कितनी ईजिली कितनी जल्दी देते हैं, वो चीज देखने वाली रहेगी। बाकी ओवरऑल तो यार काफी बेहतर लग रहा है। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन है इससे रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में बता देना, और भी वीडियो आपके लिए जल्दी से जल्दी लेके आने की पूरी कोशिश करूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं वीडियो में, till then take care, bye bye.